नमस्कार, मैं हूँ पंकज झा। महाराष्ट्र में महीने भर तक राजनीतिक ड्रामा OffTheRecord ही चलता रहा। पहले फडणवीस की सरकार बनी और अब ठाकरे का राज। चलिए अंत भला तो सब भला। चुनाव तो झारखंड में है, भले ही सबकी नजरें महाराष्ट्र पर लगी हैं। पीएम नरेंद्र मोदी भी दो रैलियां कर चुके हैं। केंद्रीय मंत्री smriti ईरानी को बीते रविवार को झारखंड में दो जगह जाना था चुनाव प्रचार करने। पहली सभा छतरपुर में थी और दूसरी रंका में। smriti ईरानी ने तैयारी कर रखी थी कि वो chartered plane से प्रचार करने जाएंगी, लेकिन पार्टी की तरफ से उन्हें बताया गया कि उन्हें इस बार ये सुविधा नहीं मिलेगी। उन्होंने आरपी सिंह को फोन करवाया। बीजेपी में आरपी ही स्टार प्रचारकों के दौरे का कामकाज देखते हैं। कहते हैं कि स्मृति ने उनसे पूछवाया कि chartered plane क्यों नहीं मिल रहा है। जवाब मिला कि ऐसा आदेश है कि सिर्फ पार्लियामेंट्री बोर्ड के सदस्यों को ही प्लेन मिलेगा। पीएम मोदी, अमित शाह, जेपी नड्डा, राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, थावरचंद गहलोत, शिवराज सिंह चौहान और वी संतोष इस बोर्ड के सदस्य हैं। smriti ईरानी को बताया गया कि पार्टी के महासचिव संतोष ने ही ये आदेश दिया है। फिर उन्हें सर्विस फ्लाइट लेकर रांची जाना पड़ा। फ्लाइट से कोई उड़ जाता है तो कोई फुर्र हो जाता है। एनसीपी के भी तीन विधायक ऐसे ही मुंबई से गायब हो गए थे। तीनों ही अजीत पवार के शपथ ग्रहण में राजभवन भी गए थे। दौलत दरोड़ा, narhari zirwal और अनिल पाटिल को chartered plane से दिल्ली भेजा गया। बताया जा रहा है कि यह हवाई जहाज देश के एक बहुत बड़े उद्योगपति का था। फिर वहां से बीजेपी के नेता इनको लेकर गुरुग्राम पहुंच गए। इन्हें एक बड़े होटल में ठहराया गया। चारों तरफ पुलिस का पहरा लगा दिया गया। sharad pawar और उनके कैंप के नेता तीनों विधायक को ढूंढ ढूंढ कर परेशान थे। आखिरकार गायब हुए विधायकों का पता चल ही गया। sharad pawar की सांसद बेटी supriya sule ने दिल्ली में कांग्रेस के एक बड़े नेता को फोन कर मदद मांगी। सुप्रिया ने अपनी पार्टी के दो युवा नेताओं को भी मुंबई से भेजा। कांग्रेस नेता की मदद से एनसीपी के तीनों विधायकों को बीजेपी के चंगुल से छुड़ाकर मुंबई भेज दिया गया। कौन सा विधायक कब अपनी पार्टी से रिश्ता तोड़ ले, इसकी कोई गारंटी नहीं है। लेकिन दिल्ली में दो विधायक जीवन भर के लिए रिश्ते में बंध गए। aditi singh और angad saini ने जोरबा होटल में सात फेरे लिए। अदिति यूपी के रायबरेली से कांग्रेस की विधायक हैं, जबकि अंगद पंजाब के नवा शहर से कांग्रेस के एमएलए हैं। अदिति हैं तो कांग्रेस की विधायक, लेकिन उनकी तरफ से शादी में अधिकतर बीजेपी के नेता पहुंचे थे। बीजेपी सांसद jagdambika pal, रीता बहुगुणा जोशी और संघप्रिय मौर्य ने वर वधू को आशीर्वाद दिया। शादी से पहले अदिति ने मीडिया को बताया था कि उनके पिता अखिलेश सिंह ने ही ये विवाह तय किया था। रायबरेली से कई बार एमएलए रह चुके अखिलेश का निधन हो चुका है। जब सबसे पहले अदिति और अंगद के रिश्ते की खबर आई तो सब चौंक गए। आखिर यूपी की लड़की पंजाब कैसे पहुंच गई? अदिति के एक करीबी मित्र ने बताया कि ये लव मैरिज है।
अदिति और अंगद की मुलाकात पिछले साल दिल्ली में कांग्रेस अधिवेशन में हुई थी। यहीं दोनों ने एक दूसरे को जाना पहचाना। कहा तो ये भी जाता है कि दोनों साथ-साथ विदेश भी गए थे। फिर दोनों ने शादी करने का फैसला किया। अदिति के पिता अपनी बेटी की शादी यूपी में ही कराना चाहते थे, लेकिन उन्होंने अपनी बेटी की बात आखिर में मान ही ली। aditi singh की शादी में बीजेपी सांसद jagdambika pal खूब चहक रहे थे। आजकल उनकी बड़ी चर्चा है। प्रदूषण पर उनकी बैठक मीडिया में छाई रही। वे संसद की शहरी विकास मंत्रालय के स्टैंडिंग कमेटी के अध्यक्ष हैं। इसमें 29 सांसद हैं, लेकिन मीटिंग में सिर्फ 4 एमपी ही पहुंचे। शहरी विकास और पर्यावरण विभाग के कई अफसर भी गायब रहे। पाल साहब को सबने बड़े हल्के में लिया। gautam gambhir जलेबी खाते रहे इंदौर में। पाल साहब ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला से इसकी शिकायत कर दी। मीडिया में जब इन सब की खिंचाई हुई तो अगली बैठक में 5 सांसद छोड़कर सब पहुंच गए, वो भी वक्त से पहले ही। संसद के गेट पर पाल साहब खड़े थे, उसी गेट पर केंद्रीय पर्यावरण सचिव सी के मिश्र भी खड़े थे। जो मिश्रा जी पाल साहब को हल्के में लेते थे, वे अब इस इंतजार में थे कि एक बार, सिर्फ एक बार नजर मिल जाए, लेकिन jagdambika pal जानबूझकर अनजान बने थे। वे मिश्रा जी की तरफ देख ही नहीं रहे थे। हार कर मिश्रा जी खुद पाल साहब की तरफ गए, उन्हें नमस्कार किया तो जवाब मिला, आज तो आप बहुत पहले ही आ गए हैं। अब अंत में बात दो सेलिब्रिटी महिला सांसदों की, nushrat jahaan और mimi chakraborty. इनकी ड्रेस भी खबर बन जाती है। दोनों बंगाल से हैं और ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी की एमपी हैं। दोनों लोकसभा में साथ-साथ बैठती हैं, घूमती हैं और आती जाती हैं। जिस दिन संसद का सत्र शुरू हुआ, नुसरत कोलकाता में अस्पताल में थी और मिम्मी दिल्ली में, वो भी अपनी मम्मी के साथ। मां को लेकर मिम्मी लोकसभा पहुंची। संसद का एक एक कोना उन्हें दिखाया, बताया और समझाया संसद में कैसे कामकाज होता है, ये भी बताया। मां को लेकर मिम्मी कैंटीन भी गई, उन्हें लंच कराया। कुछ पत्रकारों को अपनी मां से भी मिलवाया, लेकिन अपनी सहेली nushrat jahaan को लेकर कोई चर्चा नहीं की। कहा जाता है कि ओवरडोज के कारण उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। OffTheRecord में आज बस इतनी ही बातें। फिर अगली किस्त में हम आपको कुछ और राजनीतिक गलियारों के और अफसरशाही की कुछ चटपटी और दिलचस्प खबरों के बारे में बताएंगे।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।